नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अनिरुद्ध, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। सो putin यूक्रेन के ऊपर हमला करने के बाद इनका अगला कदम क्या होने वाला है, इन्हीं के प्लान्स को रिवील किया इनके बहुत ही खास दोस्त और इनके पड़ोसी देश बेलारूस के प्रेसिडेंट मिस्टर लुकाशेंको के द्वारा। आप यहां पे देख सकते हैं ये एक खबर है जो कि, अ, फॉरेन न्यूज एजेंसीज के द्वारा कवर करी गई। फॉक्स न्यूज ने इसको कवर किया। Belarus president Lukashenko appears to stand in front of map of planned Moldova invasion. ये वाली चीज थी जो कि इसकी कुछ रिपोर्ट्स सामने आई हैं। इसके साथ ही में आप यहां पे ये भी देख सकते हैं कि इसको Indian news agencies Hindustan Times के द्वारा भी कवर किया कि is Putin planning to invade Moldova after Ukraine. So इसकी कवरेज अब काफी ज्यादा बढ़ रही है। असल में इसको सबसे पहली बार जब सामने लाया गया था सो ट्विटर पे एक बेलारूस के ही जर्नलिस्ट हैं जिन्होंने यहां पर लिखा, जिनका नाम है टैड्यूस गिक्सान। इन्होंने 1 मार्च को ये वाली चीज को पेश किया था। At today's Security Council meeting Lukashenko showed what looks like an actual invasion map. It shows Ukraine military facilities destroyed by missiles from Belarus, attacks directions. Also Ukraine is divided into 4 sectors. तो ये वाली जो पूरी की पूरी कहानी थी इसकी जब तह तक जाया जाता है तो यहां पर यह सामने आता है कि यहां पर अगला कदम जो कि, अ, रशिया का होने वाला है बेलारूस की मदद से, वो Moldova को भी ये लोग इन्वेड कर सकते हैं। और आप यहां पे देख सकते हैं कि बिकॉज यहां पे काफी ज्यादा डर आ चुका है, इसीलिए Moldova, आज सुबह की ही खबर है कि Moldova has officially applied for the European Union membership as well. Now बात करेंगे कि why, uh, Moldova is considered to be the next target for Putin and also discuss करेंगे कि Moldova यहां पे अपने आप को बचाने के लिए क्या-क्या कदम ले रहा है। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। इस लेक्चर की पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं यहां पर दिए गए टेलीग्राम चैनल के माध्यम से। इसके अलावा आप लोग Unacademy ऐप पे भी जुड़ सकते हैं using this particular handle Anirudh 15A। Also Unacademy आपके लिए इंडिया का सबसे बड़ा prelims based national scholarship test लेकर आ रही है, जिसको हम लोग 27 मार्च को आयोजित करने वाले हैं। इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा और इसमें आपको अगर एनरोल करना है तो आप लोग ANIUPSC कोड की मदद से एनरोल करना बिल्कुल भी ना भूलें। आप यहाँ पे काफी सारे अवार्ड जीत सकते हैं और अपना ऑल इंडिया लेवल पे रैंक भी जान पाएंगे। Right, so as you can see over here, यहां पर क्या हुआ था कि इन्होंने जो चीज सामने आई थी, putin के जो वॉर मॉन्गरिंग साइड किक है, ये जो निकनेम है ये दिया गया है बेलारूस के प्रेसिडेंट मिस्टर लुकाशेंको को, बिकॉज ये इनके फिलहाल काफी साथ हैं और पूरे के पूरे युद्ध में ये इनका साथ दे रहे हैं। ये अपने अधिकारियों को एड्रेस कर रहे थे while standing in front of a map which appeared to show a planned operation from southern Ukraine into its tiny neighbour. ये वाला जो मैप है आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये बेलारूस के प्रेसिडेंट है मिस्टर लुकाशेंको और ये ईस्टर्न यूरोप के इस मैप की तरफ एक छड़ी के साथ इशारा कर रहे हैं और इसमें ये बताया जा रहा है कि इनका अगला टारगेट Moldova होने वाला है। सो ये थोड़ा सा एक तरीके से ब्लंडर है बिकॉज रशिया अपने जो न्यूक्लियर, जो अपने मिलिट्री के प्लान्स हैं वो जनरली किसी को लीक नहीं करता है, लेकिन लुकाशेंको के द्वारा ये वाली जो प्लान है इसको शायद लीक कर दिया गया है। इनफैक्ट इस मैप में ये भी बताया गया है कि और ऐसे कौन से कौन से अटैक्स थे जो कि रशिया पहले करने वाला था, उनको ऑलरेडी रशिया ने कर दिया है। और ये भी बताया गया है कि आगे जाकर के रशिया किन किन चीजों पे अटैक करने वाला है। नाउ इसको समझ लेते हैं कि why Moldova is next on the radar of Russia और व्लादिमीर पुतिन। नाउ ये वाला जो मैप आपके सामने आप लोग देख पा रहे होंगे, ये ईस्टर्न यूरोप का एक ऐसा मैप है जो कि बताता है कि यूक्रेन और Moldova, ये जो येलो में आप देख रहे हैं, ये नॉन नाटो कंट्रीज हैं, यानी कि ऐसी कंट्रीज हैं जो कि आज के टाइम पे नाटो का मेंबर नहीं है। लेकिन यूक्रेन के जो बाकी पड़ोसी हैं, यानी कि पोलैंड हुआ, स्लोवाकिया हुआ, हंगरी हुआ, रोमानिया हुआ, ये सभी के सभी जो देश हैं ये नाटो के सदस्य आज की घड़ी में हैं। लेकिन Moldova अभी भी जो कि यूक्रेन के साथ एक बहुत ही बड़ा बॉर्डर भी शेयर करता है, ये असल में नाटो का हिस्सा नहीं है। इसके अलावा एक और बड़ा कारण है और ये सबसे इंपॉर्टेंट कारण माना जा रहा है जिसकी वजह से शायद Moldova यहां पे डेफिनेटली अगला टारगेट हो सकता है। Moldova और यूक्रेन की जो बीच का बॉर्डर है, जो बीच की सरहद है, वहां पे असल में एक छोटा सा इलाका आता है जिसको कि कहा जाता है एक ब्रेक अवे रीजन। ये एक ऐसा क्षेत्र है, एक ऐसा रीजन है जो कि Moldova की ही टेरिटरी से आज से कई साल पहले अलग हो चुका था। Moldova's Transnistria region broke away from the central government following a brief war in 1992, यानी कि सोवियत यूनियन के खत्म होने के बाद जस्ट कुछ ही महीनों के बाद ये वाला जो छोटा सा इलाका है इसको कहा जाता है ट्रांसनिस्ट्रिया। इन्होंने अपने आप को मोल्डोवियन मेन गवर्नमेंट से अलग करवा लिया था। और इंटरेस्टिंगली इस ट्रांसनिस्ट्रिया के इलाके में कई सारे रशिया के ट्रूप्स तब से यानी कि पिछले 30 सालों से तैनात किए गए हैं। Russia maintains a military presence in the region despite the Moldovan government's repeated calls for Russian troops to be replaced by international peacekeepers. Now यहां पे आपको दो तरह के सैनिक देखने को मिलेंगे। पहले तो रशिया के द्वारा कई सारे सैनिकों को यहां पे डिप्लॉय किया गया है। दूसरा, क्योंकि ये एक ब्रेकअवे रीजन है इसलिए यहां पर कई सारे रिबेल्स भी आपको देखने को मिलते हैं जो कि मोल्डोवियन गवर्नमेंट के साथ एसोसिएट होने में संबंध नहीं रखना चाहते हैं। नाउ ये वाले रीजन को लेकर जस्ट कुछ ही दिन पहले फ्रांस के प्रेसिडेंट इमैनुअल मैक्रॉन ने भी कहा था कि जो भी आपके इलाके, जो भी आपके इलाके ब्रेकअवे रीजन्स माने जाते हैं, हम लोग उनको सपोर्ट देने को भी तैयार हैं, लेकिन ऑब्वियसली, अ, यहां पर इसको लेकर कोई खास कार्रवाई आगे जाकर नहीं हुई थी। सो ये जो ब्रेकअवे रीजन है ये काफी एक इंपॉर्टेंट रीजन माना जा रहा है। The region it is also called as Pridnestrovian Moldovan Republic and it is home to around 4.5 lakh people. इसको अभी तक कोई ऑफिशियली रिकॉग्नाइज नहीं करता। और ये वाला जो इलाका है असल में छोटा सा गृह युद्ध हुआ था Moldova और इनके सेपरेटिस्ट के बीच में, जब इस पूरे के पूरे इलाके को अलग घोषित करवा दिया गया था। नाउ मोल्डोवियन गवर्नमेंट इस चीज को लेके काफी ज्यादा चिंतित हो चुकी है। Moldova के जो विदेश मंत्री हैं जिनका नाम है निकू पोपेस्कू, इन्होंने यहां बताया कि ऑल्दो हमें यहां पर कुछ अनयूजुअल एक्टिविटी देखने को नहीं मिल रही, लेकिन हम लोग काफी चिंता में हैं कि आने वाले दिनों में ये यहां पे पूरा का पूरा जो सिचुएशन है ये बदल सकता है। इनफैक्ट इन्होंने बताया कि इस पूरे के पूरे इलाके में जो यहाँ के सैनिक हैं जो कि रशिया के द्वारा तैनात किए गए हैं, उनके पास सोवियत एरा के कई सारे हथियार देखने को मिलते हैं, जिसमें कि बाईस हजार से भी ज्यादा टन्स ऑफ एम्यूनिशन इनके पास हमें देखने को मिल जाती है। और इन्होंने कहा कि इवन दो हम लोग काफी समय से कोशिश कर रहे हैं कि इन आर्म्स को, इन हथियारों को यहां से इवैक्यूएट किया जाए, इनका निकास यहां से करवाया जाए, लेकिन मॉस्को यानी कि रशिया वो अभी तक यहां से इन हथियारों को नहीं निकाल रही है। और डर यहां पे यह है कि अगर यूक्रेन के अंदर कोई पपेट रेजीम आ जाती है, यानी कि ऐसा कोई, कोई सत्ता बन जाती है जो कि रशिया को सपोर्ट करती है, उस केस में इट इज ऑलमोस्ट श्योर कि आगे जाकर के Moldova के ऊपर अटैक हो सकता है। नाउ एक कारण तो यह है कि वो नॉन नाटो है, दूसरा कारण यहां पे यह भी है कि ट्रांसनिस्ट्रिया का फैक्टर, तीसरा कारण यहां पर यह भी है कि क्योंकि Moldova आज से कई साल पहले सोवियत यूनियन का ही हिस्सा था और क्योंकि putin कहीं ना कहीं उस सोवियत एरा के सोवियत यूनियन को रीबिल्ड करना चाहते हैं, so it is highly possible कि आगे जाकर के Moldova के ऊपर अटैक कर सकते हैं। और इसी के लिए चलते Moldova ने डर में आकर के ईयू की मेंबरशिप के ऊपर अप्लाई करना शुरू कर दिया है। नो Moldova जो है ये अपने आप को किसी भी मेंबरशिप में अभी तक इसने इंक्लूड नहीं करवाया, फिर भले वो नाटो हो, फिर भले वो यूरोप की जो एक सिक्योरिटी मेंबरशिप है जिसका नाम है सीएसटीओ, उसका भी हिस्सेदार Moldova नहीं है। लेकिन अब इन्होंने जाकर के ईयू की मेंबरशिप में अप्लाई करने के लिए एक अर्जी दे दी है। आप यहां पे देख सकते हैं Moldova's president Maia Sandu said in a statement that the country has signed a request to join the European Union. ये वाला स्टेटमेंट जस्ट कल सामने आया है और इन्होंने कहा कि we want to live in peace, prosperity, be part of the free world. Now exactly यहां पे ईयू इनकी मेंबरशिप को एक्सेप्ट करता है नहीं करता है, क्या putin यहां पे अटैक करते हैं नहीं करते हैं, देखना बाकी है। लेकिन क्योंकि यहां पे प्लान्स लीक हो चुके हैं, सो Moldova के लोग और Moldova की सरकार I am very very sure काफी ज्यादा डर में जी रही होगी। जैसे ही कुछ नई डेवलपमेंट आएगी आपके सामने पेश करेंगे। जाने से पहले आपको बता दूं हमारी एनसीईआरटी ज्योग्राफी सीरीज चल रही है, इसके लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप एनरोल कर सकते हैं using the code ANIUPSC. Also Unacademy आपके लिए स्पेशल ऑफर्स लेकर आई है जिसमें कि 18 मंथ्स का प्लस कॉम्बो 63,000 का और आइकॉनिक कॉम्बो 76,000 का मिलता है। आप यहाँ पे एनरोल कर सकते हैं यूजिंग द कोड ANIUPSC और इसमें आपको ये वाले बेनिफिट्स भी मिलेंगे अगर आप लोग मेरा कोड यूज करते हैं, मेरी पर्सनल गाइडेंस व्हाट्सएप ग्रुप में एडिशन, और साथ में किताबें भी आपके घर तक पहुंचाई जाएंगी। ये वाली बैचेस आपके लिए उपलब्ध करवाए जाएंगे और मेरे द्वारा भी ये वाले स्पेशलाइज्ड बैचेस आपके लिए अवेलेबल करवाए जाएंगे। दोस्तों इसी पार्ट पे आपसे लेता हूं विदा। Thank you so much for listening, stay tuned and stay safe.